Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ठीक है। जो फ्लो चल रहा था उससे थोड़ा बाहर निकलेंगे। एक बॉक्स में जो आपको टॉपिक दिया गया Fundamental Duties of Citizens, इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं हम, ठीक। लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? Directive principles of state policy. अब जो मेजर टॉपिक लास्ट आपका बचा है वो दोनों के बीच में रिलेशन पढ़ना है हमें, मतलब Fundamental Duties पढ़ा हमने और डीपीएसपी पढ़ा, ब्रॉड टॉपिक। अब दोनों के बीच में रिलेशन हम नेक्स्ट वीडियो lecture में पढ़ेंगे, लेकिन, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बीच में आता है वो है Fundamental Duties का। देखिए जी हाँ, ड्यूटीज ही बोल रहा हूं मैं, ठीक। आप सोचोगे राइट्स का Chapter पढ़ते पढ़ते ड्यूटीज कहां से आ गई, हम तो अधिकार की बात कर रहे थे और यहाँ पे हमें काम पे लगा दिया, ड्यूटीज आ गई, ठीक है। उसे समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्या होता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जिस हिसाब से फ्रेम किया गया है तो एक ही पार्ट में fundamental rights, directive principles of state policies और ये ड्यूटीज हैं। अब ड्यूटीज ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थी, ठीक है। मतलब जब कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तब Fundamental Duties जैसा कोई कंसेप्ट नहीं था, ठीक। फिर क्या होता है, इन seventeen, in 1976 42nd amendment to the constitution was passed, ठीक है। 42nd amendment to the constitution was passed. अभी जो 42nd amendment पास किया गया था, अ, 1976 में, तो इस अमेंडमेंट में हुआ क्या, इस अमेंडमेंट में Fundamental Duties वर इंसर्टेड, ठीक है। इस अमेंडमेंट के बाद में जो Fundamental Duties हैं वो इंसर्ट की गई है। अब आपके मन में गुस्सा आ रहा होगा, सर जल्दी से बता दो फंडामेंटल ड्यूटी क्या है, घुमा रहे हो, ठीक। तो देखो क्या है फंडामेंटल ड्यूटी, मतलब जिस तरह से नागरिकों के अधिकार होते हैं ना, आप बोलते हो ये मेरा फंडामेंटल राइट है, ठीक है, मैं बोलूंगा तो ठीक, वो आपका फंडामेंटल राइट है, लेकिन आपके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, ठीक है। Rights and duties moves hand in hand, जैसे rights and responsibility moves hand in hand आपने सुना होगा। तो वैसे ही क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला कि हमने तुम्हें दे तो बहुत कुछ दिया, ये भी ले लो, right to freedom of speech ले लो, right to freedom of religion ले लो, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन ले लो, सारे राइट्स ले लो, लेकिन आप कुछ खुद भी तो करो, ठीक है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, अ, में, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने तो नहीं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में बाद में अमेंडमेंट करके जिस गवर्नमेंट ने क्या किया, Fundamental Duties को इंसर्ट किया, तो उनका सोल पर्सपेक्टिव ये था कि लोगों के अंदर भी एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी डेवलप कर सके, ठीक है। मतलब लोग भी ये बोले कि यार सिर्फ अधिकार ही अधिकार नहीं है आपके, आपका कुछ दायित्व भी बनते हैं, ठीक है, आपको ये काम करना होंगे। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज, अब आप बोलोगे कि भैया अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, ठीक है। तो देखो मेन चीज यही है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कहा जाता है, वर्ल्ड का one of the most liberal constitution कहा जाता है। लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो एकदम ऐसे हिटलर की तरह डंडा नहीं चला रहा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, बहुत ब्रॉड स्कोप दिए इंडिविजुअल्स को, ठीक है, इंडिविजुअल्स के राइट पे ज्यादा फोकस किया, एक लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन है, खुली सोच वाला कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा। तो हमने क्या बोल दिया कि हम ड्यूटीज दे रहे हैं, ठीक है, अब जो ड्यूटीज नहीं फॉलो करेगा मत करो, ठीक, उस तरह से। तो ड्यूटीज एनफोर्सिएबल नहीं है, ठीक है। तो how the fundamental duties are different from fundamental rights, तो आप ऐसा मत बोल देना कि ये ड्यूटीज है वो राइट्स हैं, थोड़ा मैच्योर आंसर देना है हमें, क्या कि how fundamental duties are different from fundamental rights. तो दिखती बात है ये तो राइट्स है और ये ड्यूटीज है, ठीक है, ये आपको क्या है ग्रांट की गई है, ये आपको फॉलो करना होगा। लेकिन उसके अलावा क्या है कि fundamental duties are non justiciable, मतलब मान लो क्या है आप हो और आपका दोस्त है। अब जैसे एक फंडामेंटल ड्यूटी क्या ले लिए, एक फंडामेंटल ड्यूटी ये हो गई आपकी कि, अ, we must abide by the constitution, मतलब आपको कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करना है, कॉन्स्टिट्यूशन की इज्जत करना है आपको। आपका दोस्त नहीं इज्जत कर रहा है, आप इज्जत कर रहे हो, तो ऐसा नहीं कि आप आपके दोस्त की कॉलर पकड़ के ले जाओगे कोर्ट में कि दे-, अ, इसको जेल में डाल दो, ठीक है, ये फंडामेंटल ड्यूटी फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। चलो ये वाला तो फिर भी थोड़ा सेंसिटिव हो जाता, कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो गई। मान लो क्या है, एक फंडामेंटल ड्यूटी हमारी ये है, we must develop the scientific temper, ठीक है। अब ये साइंटिफिक टेम्पर की डेफिनेशन क्या है, मतलब हमें थोड़ा सा साइंटिफिकली सोचना होगा, जो ओल्ड प्रिमिटिव प्रैक्टिसेस हैं, कस्टम्स हैं, उनके हिसाब से नहीं चलना होगा ना, मतलब रूढ़िवादी नहीं होना, थोड़ा सा आपको, अ, साइंस रीजन इस चीज पे जाना होगा, ठीक, यहां तक ठीक है। तो अब आप क्या बोलोगे, अब आप ये बोलोगे कि यार, अ, मेरे हिसाब से ये इंसान का दिमाग साइंटिफिक नहीं है, ये तो बहुत पिछड़ा हुआ है, तो उसको जेल में डाल दो। तो चैलेंजेस थे कि अगर Fundamental Duties को जस्टिसिएबल बना देते तो कोर्ट उसमें ही परेशान रहते कि लोग आ जाते हैं किसी को भी लेके बोलते थे कि ये तो ड्यूटी फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अच्छा, इसमें पता है बहुत सारी चीजें हैं बताने को कि इनका status over the period of time क्या हो रहा, चल बदलता रहा है, ठीक। लेकिन हम अभी उस पॉइंट ऑफ व्यू पे नहीं जाते, मैं आपको सिंपल लूसिड बताता हूं कि fundamental duties are non justiciable, मतलब इसको अगर कोई फॉलो नहीं कर रहा है तो आप ऐसा नहीं कि उसे कोर्ट में लेके चले जाओगे, केस कर दोगे, ठीक है। And the constitution does not provide for either direct enforcement, और कॉन्स्टिट्यूशन भी खुद नहीं बोलता है कि इसका एनफोर्समेंट जरूरी है, जरूरी कि आप लोगों को डंडा दिखा के बोलो कि फॉलो करो, फॉलो करो, इस तरह से जिसे करना है वो करे, ठीक है। ये क्या है, ये मतलब, अ, एक तरह से वो रहना चाहिए कि सेल्फ, सेल्फ फॉलोड रहना चाहिए कि लोग अपनी इच्छा से खुद करें इस चीज को, ठीक है। तो अब है क्या, तो in all 10 fundamental duties were enumerated in article 51 A. अच्छा एक चीज बताइए, जैसे मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले, अ, जो वीडियो lecture आपने देखा, ठीक है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि राइट टू education भी एक फंडामेंटल राइट हो गया, आर्टिकल 21 ए, ठीक है। तो आपने कभी सोचा ये ए बी सी डी कहां से आ गई बीच में? क्या होता है कि अब आपको फंडामेंटल राइट बनाना है, ठीक है, और नंबर तो वही रहेंगे कि आपने, अ, 19, 20, 21, 22 सब बुक कर दिया है, ठीक है, और 23 से दूसरे राइट चालू हो गए, राइट अगेंस्ट कल्चरल, अ, अ, मतलब राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन हो गया, ठीक। अब सवाल ये आता है कि अब बीच में एक राइट लगाना है, राइट टू education, तो वो राइट इनकॉर्पोरेट हमने कब किया, कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद में किया ना, तो इस कारण से क्या है कि वो 21 ए आया था। जैसे अब क्या है, आर्टिकल 51 तक हमारा कंप्लीट हो गया था। क्या कंप्लीट हो गया था आर्टिकल 51 तक? आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51 तक हमने देखा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में directive principles of state policy आ गई है, ठीक है।
अब आपको क्या है, अब क्योंकि आर्टिकल 51 के बाद में 52 जो है, तो आर्टिकल 52 प्रेसिडेंट के बारे में डील करता है, ठीक है। तो अब वहां से क्या हो जाता है कि आप देखोगे तो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बदल गया, यूनियन वाला पार्ट आ जाता है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। तो अब आर्टिकल 52 तो दूसरी चीजों पे बात करता है। अब आपको क्या करना था, आपको ये Fundamental Duties आपके कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड करना था। ये कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद में अब गिनती तो नहीं आएगी नहीं, 51 के बाद तो 52 ही आना है, कुछ और थोड़ी ना आएगा। तो ऐसे अमेंडमेंट जब लाते ना तो आप ध्यान देना इस चीज का कि ऐसे एबीसीडी लगा देते। तो आर्टिकल 51 ए जो है तो वो Fundamental Duties के बारे में बात करता है। In all 10 fundamental duties were enumerated in our constitution in 1976 by the 42nd constitutional amendment in article, article का नंबर क्या है, आर्टिकल 51 ए, ठीक है। तो अब जैसे Fundamental Duties क्या क्या है, तो ये फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं है। Fundamental Duties such as FDs, मतलब fundamental duties such as we must abide by the constitution, ये आपकी एक ड्यूटी हो जाएगी। डिफेंड आवर कंट्री, ठीक है, तो आपकी कंट्री की रक्षा करना आपका कर्तव्य, आपका दायित्व होना चाहिए, आपकी ड्यूटी होना चाहिए। Promote harmony among all citizens, ठीक है, तो जितने भी नागरिक हैं उनके बीच में क्या है, शांति सौहार्द बना रहे, लोग अच्छे से रहे, तो ये एक फंडामेंटल ड्यूटी हो गई आपकी। Protect the environment, environment protection भी आपका एक क्या हो गया, ड्यूटी हो गई। आप नहीं भी प्रोटेक्ट करोगे, ना भी कर रहे हो तो भी आपको ऐसा नहीं कि जेल में डाल देंगे। बाकी ये क्या है, ये लोगों के अंदर एक sense of responsibility, sense of duty enforce करने के लिए क्या किया गया था, इस तरह से Fundamental Duties डाली गई थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। लास्ट स्टेटमेंट देखो क्या है, तो inclusion of fundamental duties has not change the status of fundamental rights. मतलब ऐसा नहीं है कि आप Fundamental Duties को फॉलो नहीं करोगे तो आपके फंडामेंटल राइट्स आपको नहीं देंगे। आप करो या ना करो, फंडामेंटल राइट्स तो दे दिए, बहुत बड़ा दिल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। तो उस तरह से ये क्या है कि स्टेटस किसी का कोई चेंज नहीं हुआ है। Fundamental Duties क्या है, वो एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी डालने के लिए इनकॉर्पोरेट की थी, दैट्स इट, ठीक है। तो ये एक छोटा सा क्रिस्प टॉपिक था जिसे मुझे लगा कि डिस्कस करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि कॉम्पिटिटिव्स वाले जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप लोग इस चीज का विशेष ध्यान देना कि आपको ये छोटी-छोटी चीजें जो हैं तो ये आपके आंसर राइटिंग में और गेस वर्क में, जब आप एमसीक्यू में गेस वर्क करोगे, एलिमिनेट करोगे, तब आपकी काफी मदद करने वाली है सारी चीजें, ठीक है। तो कॉम्पिटिटिव्स वाले स्टूडेंट्स के लिए तो कुछ भी छोड़ना जरूरी नहीं है। अब सिलेबस में भी थोड़ा सा कुछ चेंजेस आते रहते हैं, लेकिन हम हर चीज कवर करते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि दोनों का फायदा हो जाए और नॉलेज कभी व्यर्थ नहीं जाएगी आपकी, ठीक है। जितना नॉलेज रखोगे उतना आगे फायदा मिलना है आपको। क्लियर? तो आई होप ये टॉपिक क्लियर हुआ। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. अब जो नेक्स्ट वीडियो lecture होगा तो वो लास्ट टॉपिक होने वाला है हमारा। अब रिलेशनशिप पढ़ लेंगे हम फंडामेंटल राइट्स और directive principles of state policy के बीच में। इज दैट क्लियर? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.